हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, आप सभी का आपकी इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं यह 12 वोल्ट से चलने वाला एक बहुत ही आसान सिंपल सा Flashing Light circuit है। दोस्तों, आप इसे बहुत ही आसान तरीके से अपने घर पर भी बना सकते हैं। तो आप इसे किस प्रकार से बनाएंगे तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। तो अब दोस्तों 12 वोल्ट के इस Flashing Light circuit को बनाने के लिए आपको एक सिंपल सा 12 वोल्ट का रिले यूज करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यह 12 वोल्ट का रिले है। इसके अलावा आपको एक कैपेसिटर लेना होगा और इस कैपेसिटर का वैल्यू होगा 470 म्यू एफ 25 वोल्ट में। इसके बाद आपको केवल एक रेजिस्टेंस लेना होगा और इस रेजिस्टेंस का वैल्यू होगा 220 ओम। अब दोस्तों आप इसे बहुत ही आसान तरीके से किस प्रकार से बनाएंगे, तो अब आपको क्या करना होगा, आपको लेना होगा रेजिस्टेंस और ये जो फर्स्ट वाला इधर का पिन है दोस्तों, यह कॉयल वाला पिन है। तो आपको ये जो पिन है और इस नॉर्मल क्लोज वाले पिन पर आपको इस रेजिस्टेंस को सोल्डिंग करना है। तो आप देख सकते हैं कि आपको रेजिस्टेंस को किस प्रकार से इस रिले पर लगाना है। इसके बाद आपको इस कैपेसिटर को लेना है और कैपेसिटर का जो माइनस वाला पॉइंट होगा तो आपको इस रिले के इस कॉइल वाले दूसरे पिन पर आपको सोल्डिंग करना है। और इसके बाद इस कैपेसिटर के इस पॉजिटिव वाले पिन को आपको इस कॉइल वाले दूसरे पिन पर आपको सोल्डिंग करना है इस प्रकार से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको कैपेसिटर और रेजिस्टेंस को इस प्रकार से इस रिले पर कनेक्शन कर लेना है। और अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह 12 वोल्ट से चलने वाला एलईडी है, एक ग्रीन कलर का और एक रेड कलर का। तो अब दोस्तों हम क्या करेंगे कि इन दोनों का जो निगेटिव वाला वायर है तो आपस में इस प्रकार से जोड़ देंगे। और इस निगेटिव वाले वायर को हम इस कैपेसिटर के इस निगेटिव वाले पॉइंट पर सोल्डिंग करेंगे इस प्रकार से।
और रिले का जो दो पॉइंट बचा हुआ है, एक नॉर्मल क्लोज और एक नॉर्मल ओपन वाला, तो दोनों पॉइंट पर हम इस एलईडी का पॉजिटिव वाला जो वायर है, एक एक वायर हम सोल्डिंग कर देंगे। इस प्रकार से हम इन दोनों एलईडी का जो पॉजिटिव वाला वायर है, नॉर्मल क्लोज और नॉर्मल ओपन वाले पिन पर हम इस प्रकार से सोल्डिंग कर देंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं कि सिंपल सा हमारा जो सर्किट है तो तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अब इस पर हम 12 वोल्ट का सप्लाई देंगे। तो दोस्तों हम सप्लाई 12 वोल्ट के अडाप्टर से भी दे सकते हैं और 12 वोल्ट की बैटरी से भी दे सकते हैं। तो मेरे पास फ़िलहाल 12 वोल्ट का अडाप्टर है, तो दोस्तों मैं इसे सप्लाई दूंगा 12 वोल्ट के अडाप्टर से। तो हम 12 वोल्ट का जो ये माइनस वाला सप्लाई है, तो दोस्तों हम इस माइनस वाले पॉइंट पर इसे कनेक्ट करेंगे। और इसके बाद इसका 12 वोल्ट का पॉजिटिव वाला सप्लाई है, तो हम इस बीच वाले कॉमन वाले पिन पर सोल्डिंग करेंगे। तो आपको रिले वाले इस बीच वाले पिन पर इसे सोल्डिंग कर देना है इस प्रकार से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि सिंपल सा हमारा पूरा कनेक्शन जो है कंप्लीट हो चुका है। और अब दोस्तों मैं आपको इसे चलाकर भी दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये सर्किट जो है तो इस रिले से हमारा इस प्रकार से काम कर रहा है। दोस्तों अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसान तरीके से केवल रिले का उपयोग करके और एक रेजिस्टेंस और एक कैपेसिटर का उपयोग करके आप बहुत ही आसान तरीके से घर पर भी बना सकते हैं। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।